तो चलिए भैया आज हम लोग शुरू करते हैं तो सेशन थ्री में। आज तो टोटल हम लोग कितना वर्ड्स मात्र देखेंगे? सेवन वर्ड्स देखेंगे और उसका ओरिजिन देखेंगे। तो चलिए भाई देखते हैं हम लोग आज सेवन वर्ड्स को। पहला वर्ड क्या है हमारा? पहला वर्ड है हमारा इंट्रोवर्ट। ठीक है, इंट्रोवर्ट का मतलब क्या होता है? इंट्रोवर्ट का पहले हम लोग मीनिंग जानेंगे और उसके बाद इसका ऐसा मीनिंग क्यों है ये भी जानेंगे। ठीक है भाई, कॉपी है तो लिख सकते हैं इसको। इसका मीनिंग क्या है? इंट्रोवर्ट का मतलब होता है whose interest turned inside। ठीक है भाई, इंट्रोवर्ट का मतलब क्या हो गया? जिसका इंटरेस्ट क्या है? हाँ, इंटरेस्ट, जिसका बिहेवियर, ठीक है, जिसका नेचर, ये सारा जो है वो टर्न इनसाइड है। इसको हम लोग मान लो ये एक आदमी है, लग रहा है आदमी जैसा, तो इंट्रोवर्ट का मतलब क्या है? ऐसा आदमी है ना। डायग्राम से याद रहता है बहुत ज्यादा, इसीलिए डायग्राम को भी दिमाग में रखना है। जो सब कुछ इसके तरफ आ रहा है, इस तरह का नेचर भी होता है। जब लोगों के बारे में सोचेगा कि मेरे बारे में लोग क्या सोच रहा है, मेरा एक्शंस को कौन-कौन मॉनिटर कर रहा है, ऐसा व्यक्ति जिसका ऐसा नेचर है वो अपना सारा एक्शंस को क्लोजली खुद से मॉनिटर करता रहता है कि what people think about this. इस तरह का नेचर जो होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इंट्रोवर्ट। और थोड़ा आगे बढ़ के नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग इसका ऑपरेशंस भी देखेंगे, वर्ड का ऑपरेशन जब करेंगे। सेकेंड है हमारे पास एक्सट्रोवर्ट। इसका मीनिंग क्या होता है? इसका मीनिंग है हुज इंटरेस्ट Whose interest turn outside, है ना, इसका इंटरेस्ट कैसा है, आउटसाइड टर्न है। जैसा इसका अगर हम लोग, अगर हम लोग पिक्चर से इसको समझने की कोशिश करें, है ना, तो ये कोई आदमी है, ठीक है भाई, अभी ज़्यादा सही लग रहा है आदमी की तरह, है ना। ये अब इसका जो है सारा नेचर कैसा है, टर्न आउटसाइड है। ये इतना नहीं सोचता है कि लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं, है ना। तो इस तरह का जो नेचर है आदमी का, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ये एक्सट्रोवर्ट हो गया और ये हो गया इंट्रोवर्ट, ठीक है भाई। फिगर से अगर समझने की कोशिश करेंगे तो, तो एक्सट्रोवर्ट नेचर का आदमी क्या होता है, he is very good at teacher, है ना, ये लॉयर अच्छा हो सकता है, ये काउंसलर अच्छा हो सकता है, पब्लिक स्पीकर अच्छा हो सकता है, लीडर अच्छा हो सकता है। ऐसा वेरियस टाइप्स का नेचर है। खास करके जो पब्लिक स्पीकिंग का काम है ना, उस तरह का काम के लिए इस तरह का नेचर का आदमी बहुत अच्छा माना जाता है, है ना। और जो इंट्रोवर्ट टाइप का आदमी है, ये आदमी सेल्फ सेंटर्ड ऑब्जेक्ट के लिए, सेल्फ सेंटर्ड वर्क के लिए ज़्यादा फिट माना जाता है, ठीक है। दूसरा अभी हम लोगों को मतलब है मीनिंग सीखने से, हमारा काम किसी पर कोई क्रिटिसाइज करना नहीं है, कौन अच्छा है कौन बुरा है, ये तुम डिसीजन लेते रहो। अभी हमारा काम है इसको नेचर को जानना कि इस तरह का नेचर में कैसा एक्चुअली होता है, वो अच्छा होता है कि बुरा होता है, ये जो होता है सब ठीक है। थर्ड है हमारा एम्बीवर्ट। एम्बीवर्ट मतलब क्या है, इस मतलब क्या है, इसका मैं है whose interest turn both inside and outside, ठीक है भाई। ऐसा आदमी, most of the people are ambivert. इसको अगर हम लोग डायग्राम से समझने की कोशिश करेंगे तो इसका डायग्राम कैसा हो जाएगा, वो देखो, ये आदमी है, ये इसका आंख बनाए हैं और ये खुश है, लग नहीं रहा खुश की तरह, ठीक है, ऐसा कोई आदमी है। तो ये क्या है, ये कभी ऐसा करके आया, ये डायग्राम से ही समझ में आ रहा होगा। तो डायग्राम याद रखना है। एम्बीवर्ट का नेचर कैसा होता है, हाँ, sometimes he behaves like extrovert and sometimes he behaves like introvert. ये इसका सिचुएशन के हिसाब से डिसाइड करता है ये कि हमको यहाँ पर क्या करना है, इंट्रोवर्ट रहना है कि एक्सट्रोवर्ट रहना है। चुपचाप बैठा हुआ है, चार पांच लोग आ गए, इसे कुछ कुछ पूछा, बस ये उसके बाद खुल गया, खुल गया तो वो ये मुखर होके फिर बात कर रहा। इस तरह कंडीशंस में इसको क्या बोलेंगे हम लोग? एम्बीवर्ट बोलेंगे। ठीक है भाई। अब इसका हम लोग आगे ऑपरेशंस भी करेंगे। नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास एम्बीडेक्स्ट्रस, है ना। अभी ध्यान देना है कुछ कुछ चीज जिसको हम लोग आगे और कंसिडर करेंगे। इस तीन वर्ड में एक चीज कॉमन है, है ना, वर्ड कॉमन है, ठीक है। उसी तरह से इन दोनों वर्ड में एक चीज कॉमन है, वो है एम्बी, इसमें भी है और इसमें भी है, ठीक है। तो ये वर्ड तुमको लग रहा होगा अभी काफी डिफिकल्ट है, लेकिन इसको जब हम लोग सीखेंगे तो पता चलेगा कि नहीं ठीक है भाई, इजी है। तो ये है एम्बीडेक्स्ट्रस। तो अब दो चीज है इसमें, एक तो थोड़ा सा हम लोग साथ ही साथ पार्ट्स ऑफ स्पीच को भी करते जाएंगे। इसमें सफिक्स लगा हुआ है, क्या सफिक्स लगा हुआ है? ओ यू एस। तो प्रीफिक्स सफिक्स के बारे में सबको पता है। प्रीफिक्स क्या है? प्रीफिक्स है जो पहले लग रहा है और सफिक्स जो है वो बाद। कंफ्यूजन भी अगर तो प्री माने पहले होता है, ऐसे याद रखना, तो प्री माने जो पहले लग गया। इसको लिखने का तरीका होता है, प्रीफिक्स अगर हम कहीं लिखते हैं तो इसका लिखने का तरीका क्या होता है, ऐसा लाइन दे करके और हम लोग ऐसा लिख देते हैं। इसका मतलब ये जो है ये क्या है, प्रीफिक्स है। सफिक्स लिखने का तरीका क्या होता है, हम लोग ऐसा लिखते हैं, है ना। क्या ठीक लिखा हुआ है ना ये? तो ये ठीक नहीं लिखा हुआ है, जस्ट उल्टा लिखा हुआ है। सिर्फ हाँ हाँ नहीं करना, ध्यान देना है। ये प्रीफिक्स में ऐसा नहीं होता, ये जो लगा रहे हैं एक्चुअली हम एंड में लगा रहे हैं, ये है हमारा प्रीफिक्स और ये सिंबलाइज करता है रूट वर्ड को, जो पहले से वर्ड है। तो ये एक्चुअली क्या है, सफिक्स है, और ये क्या है एक्चुअली, प्रीफिक्स है। ठीक है भाई। तो प्रीफिक्स जो है वो पहले लगता है और सफिक्स जो है वो बाद में लगता है। तो ये है हमारा प्रीफिक्स और ये है हमारा सफिक्स। तो यहाँ पर ये वर्ड, ये है वर्ड, है ना, ये है वर्ड। वर्ड मतलब जो भी रूट वर्ड है या जो पहले से वर्ड है उसके अगर लास्ट में लग रहा है तो ये सफिक्स हो गया, और उसके पहले लग रहा है ये। तो यहाँ पर ये ओ यू एस जो है एम्बीडेक्स्टर में ये ओ यू एस सफिक्स लगता है, तो ओ यू एस सफिक्स क्या होता है? ये नाउन सफिक्स होता है। क्या होता है? ये होता है नाउन सफिक्स। क्या होता है? नाउन सफिक्स होता है। ये क्या होता है? अगर कहीं ओ यू एस है तो ये है हमारा नाउन सफिक्स। पहले भी हम लोग कुछ नाउन सफिक्स को देखे हैं, तो ऐसा जो जो मिलते जाएगा उसको हम लोग करते जाएँगे, ठीक है। दूसरा फिर है I T Y, है ना, ऐसा हम लोग बारी बारी जो जो मिलेगा उसको देखते जाएँगे। नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग देखेंगे इसको, अभी इसको स्किप करते हैं, अभी मीनिंग पर देख लेते हैं पहले। तो एम्बीडेक्स्ट्रस का मतलब होता है such type of person who uses his both hands as right hands. Ambidextrous का मतलब क्या होता है? हाँ, तो इसको, हाँ, इसका मतलब होता है person who uses his both hands as right hand. ठीक है भाई, अब यहाँ पर समझना है थोड़ा सा, राइट हैंड की तरह यूज करने का क्या मतलब है, यहाँ पे कंफ्यूज नहीं करना है। जैसे हमारे सोसाइटी में क्या होता है, मोस्टली लोग जो है वो राइट हैंड को राइट मानते हैं। राइट हैंड जो है वो क्या होता है, राइट होता है। राइट हैंड राइट होता है का मतलब समझ में आ रहा है ना, मतलब right hand is accepted as right hand, मतलब राइट हैंड मतलब सही हाथ, है ना। मतलब है कि if you are using your right hand it means you are using your correct hand. तो यहाँ राइट का मतलब क्या है, करेक्ट है। तो राइट का उल्टा क्या होता है भाई? देखो इसको अभी अच्छे से समझना है, इसका हम लोग आगे खेल देखेंगे। और तो राइट का उल्टा अगर लेफ्ट है तो अगर राइट का मीनिंग है करेक्ट तो इसका उल्टा क्या होगा, इनकरेक्ट होगा, होगा ना। इसका मतलब लेफ्ट का मतलब क्या हो गया, समझ में आ रहा है? देखो ऐसा मत बताना किसी को कि बता दिए कि लेफ्ट का मतलब इनकरेक्ट होता है, लेकिन समझना है जरा सा। राइट जो है इसका रिवर्स क्या है, लेफ्ट है, और राइट का मतलब अगर करेक्ट है तो लेफ्ट का मतलब क्या होगा, क्योंकि राइट का एंटोनिम होता है लेफ्ट और करेक्ट का एंटोनिम होता है incorrect. If right means correct then left means incorrect.
देखो सोसा-, सोसाइटी में ऐसा है, ऐसा करना चाहिए नहीं करना चाहिए, पहले भी डिस्कस कर चुके हैं हम लोग while discussing introvert, extrovert and ambivert. मेरा काम जो है या हम, हम लोगों का काम जजमेंटल होना नहीं है कि क्या सही है क्या गलत है, लेकिन जो सोशली एक्सेप्टेड चीज है उसको हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। बस हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, इसको दिमाग में रखना है कि राइट मतलब क्या हो रहा है। राइट माने हो रहा है करेक्ट, ये सोशली एक्सेप्टेड है, ये सोसाइटी में सही चल रहा है गलत चल रहा है, ये मेरा मैटर ऑफ डिस्कशन नहीं है। मेरा मैटर ऑफ डिस्कशन है कि क्या हो रहा है उसको समझना बस अभी, ठीक है। We are not debating on this topic. तो राइट का मीनिंग हो गया करेक्ट, इसका मतलब है कि लेफ्ट जो है उसका मतलब हो गया इनकरेक्ट। भाई लिटरेरी मीनिंग इसका कुछ भी हो सकता है, हम लोग जो सोशली एक्सेप्टेड मीनिंग है उसका मतलब समझ रहे हैं। इसका मतलब क्या है कि सोसाइटी में अभी तो थोड़ा लोग समझदार हो गया, लेकिन बहुत पहले जो है लोग इतने होशियार नहीं थे और सुपरस्टिशंस बहुत ज़्यादा था सोसाइटी में। उस समय में क्या होता था, तो if someone is using his left hand as his right hand, it means he is using his incorrect hand, ऐसा, ऐसा लोग समझते थे और ये समझते थे कि फिट नहीं है। और आज के डेट में भी अगर कोई बच्चा बचपन से लेफ्ट हैंड यूज करता है तो पेरेंट्स क्या करते हैं, उसको मोटिवेट करते हैं या उसको थोड़ा सा प्रेशराइज करते हैं to use his right hand as right hand, और उसको समझाते हैं don't use your left hand as right hand. समझ रहे हो बात को? या राइट लेफ्ट थोड़ा सा मीनिंगफुल है, इसको समझना है बार बार। किसी जगह पर इसका मतलब करेक्ट हो रहा है, किसी का, किसी जगह पर इसका मतलब लेफ्ट का उल्टा हो रहा है, तो समझना जरा। एम्बीडेक्स्ट्रस, एम्बीडेक्स्ट्रस का मतलब क्या है? ऐसा आदमी जो अपना दोनों हाथ को राइट हैंड की तरह इस्तेमाल करता है, मतलब वो अपना दोनों हैंड से साइमल्टेनियसली अच्छा लिख सकता है, दोनों हैंड्स में उसका सेम तरह का पावर फील करता है, ठीक है, दोनों हैंड से वो सेम तरह का काम कर सकता है। जैसे सोसाइटी में जितना भी लॉक बना रहता है ना, ताला, ये राइट हैंडेड सिस्टम से बना रहता है। जितना भी स्क्रू सिस्टम है राइट हैंडेड से बना रहता है। जितना भी नट बोल्ट्स बना रहता है ये राइट हैंडेड सिस्टम से बना रहता है, क्योंकि most of the people are right handed people. लेकिन लेफ्ट पीपल के लिए वो उल्टा हो जाता है। जैसे तुम कभी ताला जो है उसको लेफ्ट हैंड से खोलने की कोशिश करो, नट जो है उसको लेफ्ट हैंड से खोलने की कोशिश करो, है ना, तो तुम एक बार कंफ्यूज हो जाओगे कि क्या ऐसा करना चाहिए या उल्टा घुमाना चाहिए, ठीक है।
सेकेंड थिंग है क्या कि it's a matter of practice, ठीक है भाई। दूसरा है एम्बी डेक्सटेरिटी। एम्बी डेक्सटेरिटी में I T Y लग गया, तो I T Y क्या है, ये भी एक सफिक्स है, तो इसको हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट वर्ड इज डेक्सटरस। देखो डेक्सटरस में भी ओ यू एस सफिक्स लगा हुआ है और एम्बी डेक्सटरस में भी ओ यू एस सफिक्स लगा हुआ है, थोड़ा ध्यान देना है। दूसरा क्या ध्यान देना है, एम्बी डेक्सटरस और एम्बी डेक्सटेरिटी का स्पेलिंग पर भी ध्यान देना है। एम्बी डेक्सटरस में टी आर है, यह ध्यान देना है, ये नोटिस करने वाला चीज है। ये ऐसा नहीं समझना कि ये स्पेलिंग एरर है, ये स्पेलिंग मिस्टेक है, या सर गलती से लिख दिया। स्पेलिंग पर भी थोड़ा ध्यान देते जाना है, फोनेटिक्स पर भी ध्यान देते जाना है और मीनिंग पर भी ध्यान देते जाना। एम्बी डेक्सटेरिटी में ध्यान देना है कि टी आर के बीच में क्या है, यहाँ ई है, इसको थोड़ा नोटिस करेंगे हम लोग। ये जो है यहाँ पर, यहाँ पर बीच में ई आ रहा है, यहाँ पर नहीं आ रहा है, ये एरर नहीं है, इसको ध्यान देना है। जब भी एम्बी डेक्सटरस लिखना है it is T R O U S, और जब भी एम्बी डेक्सटेरिटी लिखना है it is T E R I T Y. ठीक भाई, एम्बी डेक्सटेरिटी होता है और एम्बी डेक्सटरस होता है, इसलिए ये स्पेलिंग एरर नहीं है, इसको नोटिस करना है। एम्बी डेक्सटरस में बीच में आई ई नहीं लिखना है, और जब भी एम्बी डेक्सटेरिटी लिखेंगे बीच में ई लिखना है। अब मतलब डेक्सटरस में, डेक्सटरस जब बोलते हैं तो इसका सफिक्स में हम लोग क्या लिखें, और यही सफिक्स हमको यहां भी देखने के लिए मिल रहा है। ठीक है भाई, डेक्सटरस का मतलब होता है स्किलफुल। डेक्सटरस का मतलब क्या होता है, स्किलफुल। मीनिंग लिख लेना है इसका। डेक्सटरस का मतलब हो गया स्किलफुल, डेक्सटरस का मतलब हो गया स्किलफुल। ठीक है भाई, इसका मतलब हो गया, इसका मतलब हो गया स्किलफुल। डेक्सटरस का मतलब क्या हो गया, स्किलफुल। ठीक भाई, तो अभी फिर डेक्सटेरिटी इसी से बनता है, इसमें भी I T Y लगा हुआ है, ध्यान देना है। I T Y यहाँ भी सफिक्स है और I T Y यहाँ भी सफिक्स, कॉमन सफिक्स है दोनों जगह। तो नेक्स्ट में, नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग इसको डिस्कस करेंगे यहाँ पर इसका क्या मीनिंग है। एक बार हम लोग रिवीजन कर लेते हैं, इसको रिपीट करते हैं। इंट्रोवर्ट क्या हो गया, ये सब मोस्टली क्या personality types में आ रहा है, ऐसे लोग आपको मिलते हैं हमेशा। पहला क्या है, इंट्रोवर्ट। इंट्रोवर्ट मतलब ऐसा पर्सन जिसका सारा इंटरेस्ट, सारा बिहेवियर, सारा नेचर किधर है, टर्न इनसाइड है। जैसे हम लोग ये डायग्राम में देखें कि इसका सारा नेचर किधर है, इनसाइड है। ठीक है भाई, ऐसा आदमी जो है सॉलिट्यूड पसंद करता है। सॉलिट्यूड मतलब जो अकेला रहना पसंद करता हो। सॉलिट्यूड और दो चीज है, एक वर्ड होता है सॉलिट्यूड को हिंदी में बोलते हैं एकांत। क्या बोलते हैं? एकांत। एक होता है लोनलीनेस, भाई ये होता है अकेलापन। ये दोनों जो है ना डिफरेंट वर्ड है, ध्यान देना। सॉलिट्यूड जो होता है ना ये बाय चॉइस होता है। ये क्या होता है? ये बाय चॉइस है, ठीक है भाई। और जो अकेलापन है ये कंपल्सन है, ये बाय फोर्स है, ठीक है भाई। ये क्या है? बाय फोर्स है। तो ये जो है ये इंसान के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। कौन? लोनलीनेस। ये आदमी के लिए अच्छा नहीं माना जाता। आदमी जब लोनलीनेस में होता है तो उसका रिजल्ट क्या होता है, इसका कंसीक्वेंस क्या होता है? इसका कंसीक्वेंस होता है डिप्रेशन, है ना। और ये डिप्रेशन जो है ये एक साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर हो गया उसको। यानी एक आदमी अगर लोनलीनेस में जाता है तो लोनलीनेस का कंसीक्वेंस क्या होगा, उसको होगा डिप्रेशन, और डिप्रेशन का कंसीक्वेंस क्या होगा, वो आदमी हो जाएगा साइकोलॉजिकली अनफिट। ठीक है भाई, चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। तो आगे है हमारा है एक्सट्रोवर्ट। तो वो आदमी जो इंट्रोवर्ट है ना वो सॉलिट्यूड पसंद करता है, लोनलीनेस किसी को पसंद नहीं होता भाई, ये किसको पसंद होगा, है ना। तो जो आदमी इंट्रोवर्ट है वो क्या पसंद करता है, सॉलिट्यूड पसंद करता है। जैसे उसके बगल में तुम बहुत कचर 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 कर रहे हो तो ही कंप्लीट डिसलाइक्स इट, वो नहीं पसंद करता है। ये कम बात करना पसंद करता है, पॉइंट टू पॉइंट बात करना पसंद करता है, ये इस तरह का नेचर है उसका। तो इस तरह का हो गया, एक्सट्रोवर्ट हो गया, इसका ठीक उल्टा जो कचर कचर करना पसंद करता है, है ना। बात कम होगी, बात करेगा ज्यादा। वो एक लाइन में भी वो बात कही जा सकती है उसको, वो एक सौ लाइन में करेगा। ये सब उसका एक नेचर हो गया। दूसरा, इस तरह का आदमी जो होता है वो सहज टाइप का होता है, मतलब पब्लिक के बीच में उसको परेशानी नहीं होती है। और इसके बीच में तुम भी रहोगे इसके साथ तो तुम भी बहुत कंफर्टेबल फील करोगे। अगर कोई आदमी तुम्हारे साथ है वो इंट्रोवर्ट नेचर का है तो you both will feel uncomfortable, और अब वही आदमी अगर एक्सट्रोवर्ट है you both will feel very comfortable. मतलब अगर कोई ग्रुप में भी अगर एक आदमी भी एक्सट्रोवर्ट नेचर का है ना तो जाता है और पूरे ग्रुप में छा जाता है। ऐसे आदमी से मिलके तुमको हमेशा मजा आ जाएगा, नहीं, ठीक है बहुत सही आदमी था। और एक्सट्रोवर्ट नेचर का आदमी कैसा होता है, हम लोग इसको डिस्कस किए, वो एक अच्छा टीचर हो सकता है, अच्छा काउंसलर हो सकता है, अच्छा लीडर हो सकता है, अच्छा लॉयर हो सकता है, मतलब पब्लिक स्पीकिंग का काम जो भी है वो सब वो अच्छा एक मोटिवेशनल स्पीकर हो सकता है। इस तरह का जो भी हम लोग काम देखते हैं।
उसके बाद है नेक्स्ट एम्बीवर्ट। एम्बीवर्ट है ना जिसका इंटरेस्ट दोनों साइड है, टाइम टू टाइम ये डिसाइड करता है कि हमको कब, कब हमको इंट्रोवर्ट होना है और हमको कब एक्सट्रोवर्ट होना है। तो ये एम्बीवर्ट हो गया और most of the people are ambivert, ठीक है भाई। Next one is ambi, repeat कर रहे हैं इसको, रिपीट करने से क्या होता है, तुम्हारे दिमाग में जब रिपीटेशन होता है मीनिंग का तो वो लंबे समय के लिए रहता है। ऐसे एक बार हो जाने से कई बार हम लोग एब्सेंट टेंस में भी होते हैं तो दिमाग में बात नहीं रहती है। तो ये है एम्बिडेक्सरस। एम्बिडेक्सरस क्या है? ऐसा आदमी जो अपना दोनों हाथ को राइट हैंड की तरह इस्तेमाल करता है, इसी से बना एम्बिडेक्सरिटी। उसी तरह डेक्सटरस मतलब होता है स्किलफुल। अभी इस सारा का मतलब हम लोग थोड़ा अच्छे से और डिटेल में समझेंगे कि इसका मतलब स्किलफुल क्यों है, है ना। और फिर नेक्स्ट वर्ड है डेक्सटेरिटी, ठीक है भाई, यहाँ तक किसी को दिक्कत नहीं है। आगे हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। नेक्स्ट स्लाइड हमारा जो है इसमें हम लोग इसका रूट वर्ड पे आते हैं। इसको हम लोग क्या बोल-, बोलते हैं, ये रूट वर्ड है हमारा, ठीक है। तो रूट वर्ड में पिछले जितना वर्ड्स देखे थे उसमें जैसे अगर इंट्रोवर्ट था तो इसमें दो वर्ड दिख रहा है साफ साफ, तो ये दोनों क्या है ना, लेटिन वर्ड है। और इसका जब मीनिंग देखेंगे हम लोग तो इसका मीनिंग हमको याद नहीं करना पड़ेगा, क्लियर हो जाएगा मीनिंग। इसमें दो वर्ड है, एक है इंट्रो और दूसरा क्या है, वर्टो। तो इंट्रो का मतलब क्या है और वर्टो का मतलब क्या है, टू टर्न। अब समझ में आ गया, जो टर्न है किधर, इनसाइड, वो हो गया इंट्रोवर्ट। हिंदी में इसको अंतर्मुखी बोलते हैं, है ना। तो ये इंट्रोवर्ट कैसा personality टाइप हो गया, वन हु टर्न्स इनसाइड, ठीक है भाई। नेक्स्ट है एमबी। एमबी का मतलब क्या है, अभी इसका हम लोग यूज जो है ना नेक्स्ट स्लाइड में वर्ड्स में भी देखेंगे, अभी सिर्फ इसका मीनिंग जान लेते हैं। एमबी का मतलब बहुत, जैसा हम लोग अभी एक वर्ड देखे थे एमबी वर्ड, तो एमबी वर्ड इसका हम लोग अगर कनेक्ट करेंगे तो एमबी प्लस वर्टो, एमबी का मतलब बोथ और वर्टो का मतलब टर्न, ठीक है भाई। One who turn both inside and outside, inside भी टर्न है और आउटसाइड भी टर्न है, इस कंडीशन को क्या बोलते हैं, बोथ। और मोस्ट ऑफ द पीपल ऐसा ही होते हैं, तो इनको हम लोग बोल दिए ambivert. The next word is dexter. ध्यान देना भाई, ये सारा का सारा जो है ना लेटिन वर्ड है, ये सारा नहीं, ये सारा उसका इंग्लिश मीनिंग लिखा गया है। ये जो सारा है ये क्या है, लैटिन वर्ड है। क्या है ये? ये सारा लैटिन वर्ड है। इंट्रो भी, वर्टो भी, एमबी भी, ठीक है, और डेक्स्टर भी, ठीक है। डेक्स्टर का मतलब होता है राइट हैंड, सही है। इसको हम लोग आगे और डिटेल करेंगे ना तो और अच्छे से समझेंगे कि, कि डेक्स्टर मतलब जैसे डेक्स्टरस है तो डेक्स्टरस का मतलब स्किलफुल क्यों है, जबकि डेक्स्टर का मतलब राइट हैंड होता है, ठीक है। अभी सिर्फ जान लेना है कि इसका मतलब क्या होता है, राइट हैंड होता है, ठीक है। तो जो जो लैटिन वर्ड हम लोग डिस्कस की उसको समझ में आ गया। इंट्रो का मतलब इनसाइड है, वर्टो का मतलब टू टर्न, एमबी का मतलब बोथ, और डेक्स्टर का मतलब राइट हैंड। आगे देखते हैं हम लोग, अभी यहाँ देखना बढ़िया से। एक वर्ड है हमारे पास जो हम लोग सबसे पहला जाने थे, वो है इंट्रोवर्ट। दो वर्ड आ गया इसमें, इंट्रो और वर्टो। इंट्रो का मतलब हम लोग देख लिए थे, इंट्रो का मतलब था इनसाइड। इंट्रो का मतलब क्या था? इंट्रो का मतलब था इनसाइड, और वर्टो का मतलब था टू टर्न। अब इसका मतलब क्लियर हो गया, ठीक है। अब है कि अगर हमको इंट्रोवर्ट वर्ड जिंदगी में कभी मिला नहीं था, या कोई ऐसा वर्ड जिसमें कि इंट्रो हो और वर्टो हो, उसको हमको जिंदगी में कभी देखने का मौका नहीं मिला था और आज ही मिला, एग्जाम में बैठे हैं, पैसेज कंप्रीहेंशन कर रहे हैं, आज ही मौका मिला, तो भी क्या इसका मीनिंग सेंस कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, ठीक है भाई। नेक्स्ट वर्ड इज एक्सट्रोवर्ट। अभी तो दो वर्ड है, एक्सट्रो वर्टो। एक्सट्रो का मतलब क्या है? ये इसमें हम लोग, इसमें हम लोग का एक्सट्रो, एक्सट्रो छूट गया है, है ना, तो एक्सट्रो इसमें लिख लेना है भाई, तो इसमें एक्सट्रो लिख लीजिए, ठीक है, एक्सट्रो यहाँ पे लिख लेना है, एक्सट्रो, और इसका मतलब होता है आउटसाइड, ये छूट गया, ठीक है। तो हमारे पास फाइव लेटिन वर्ड्स हो गया, इसमें एक्सट्रो भी है यहाँ, ठीक है भाई, यहाँ पे एक्सट्रो भी।
ठीक है, तो फाइव लैटिन वर्ड्स हो गया। एक्स्ट्रो का मतलब क्या होता है? आउटसाइड होता है। अब आते हैं हम लोग यहाँ पर, तो एक्स्ट्रो का मतलब क्या हो गया? एक्स्ट्रो का मतलब हो गया आउटसाइड। तो इसको हम लोग फिर मीनिंग सेंस करने की कोशिश करेंगे। एक्स्ट्रो का मतलब हो गया आउटसाइड और फिर वर्टो का मतलब हो गया टू टर्न। अब मीनिंग इसका समझ में आ रहा है, क्लियर हो गया मीनिंग। उसी तरह से आते हैं हम लोग एमबी वर्ड पर। दो वर्ड है, एमबी प्लस वर्टो। एमबी का मतलब क्या होता था? बोथ, पहले ही हम लोग देख चुके हैं, प्लस वर्टो का मतलब फिर से टू टर्न। अब समझ में आ गया, मीनिंग क्लियर हो गया, क्लियर हो गया भाई। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट में, एम्बीडेक्स्ट्रस। एम्बीडेक्स्ट्रस में ध्यान देना है, पहले हम लोग मीनिंग सेंस करेंगे इसका, फिर इसका हम लोग पार्ट्स ऑफ स्पीच के हिसाब से देखेंगे कि वर्ड्स, वर्ड एक्चुअली ये है क्या, नाउन है, प्रोनाउन है, वर्ब, एडजेक्टिव क्या है, ध्यान देना है। एमबी मतलब बोथ, तो एमबी मतलब बोथ प्लस डेक्स्टर का मतलब होता है राइट हैंड। भाई यहाँ पर साफ दिख रहा है कि एक आदमी का दो ही हैंड्स होता है, है ना, तीसरा हैंड तो होना नहीं है, तो बोथ प्लस राइट हैंड, इसका मतलब क्या है, one who is using his both hands as right hand, यानी उसका दोनों हाथ राइट हैंड ही है। राइट हैंड का मतलब ये है कि अगर कोई आदमी राइट हैंड से स्किलफुल काम, स्किलफुल काम कर सकता है और लेफ्ट हैंड से नहीं कर सकता है, है ना। बहुत सारा ऐसा काम है जो हम लोग लेफ्ट हैंड से, हाँ, बहुत कन्वेंटली नहीं कर पाते हैं, लेकिन राइट हैंड से कर लेते हैं। जैसे अगर कोई प्लेयर है और वो राइट हैंड से खेलता है, तो अगर वो राइट ही बैट्समैन है और उसको हम लोग ऐसा लेफ्ट साइड से लेफ्टी बैट्समैन जैसा खेलने बोले तो वो कंफर्टेबली नहीं खेल पाएगा। जैसे अगर कोई राइट हैंड का आदमी है और वो बॉलिंग करने जा रहा है, राइट हैंड से बॉलिंग कर रहा है, अगर हम लोग उसको बोले नहीं भाई अब हाथ बदल ले थोड़ा सा, अपना परफॉर्मेंस थोड़ा लेफ्ट हैंड से भी दिखाओ, तो तुमको दिख जाएगा, ठीक है भाई। लेकिन अगर वही आदमी एम्बीडेक्स्ट्रस है तो इसका मतलब हुआ कि वो आदमी राइट हैंड से जैसा बॉलिंग करके तुमको दिखा रहा है, वो मतलब है कि लेफ्ट हैंड से भी विकेट ले सकता है, है ना। अगर ऐसा परफॉर्मेंस है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एम्बीडेक्स्ट्रस बोलेंगे। लेकिन अगर ऐसा आदमी है कि वो राइट हैंड से बॉलिंग करता है तो विकेट ले सकता है और लेफ्ट हैंड से बॉल करता है तो उसका डेड बॉल चला जाता है, नो बॉल भी नहीं। तो उस केस में उसको क्या बोलेंगे हम लोग, उस समय तो उसको बोलेंगे कि भाई माफ करो, और वो एम्बीडेक्स्ट्रस नहीं है, ठीक है।
क्या समझे? तो इस तरह का जो है उसको हम लोग बोलते हैं एम्बीडेक्स्ट्रस। अभी यहाँ देखना है, थोड़ा सा थोड़ा सा पॉज लेंगे। अभी यहाँ देखना है, एक सफिक्स लगा है हमारा, क्या सफिक्स लगा है? ओ एस। तो ये सफिक्स है ओ यू, थोड़ा इसको लिख लेंगे कॉपी में। ओ यू एस सफिक्स जो होता है ये हमेशा और हमेशा क्या होता है? एडजेक्टिव सफिक्स होता है। क्या होता है? हाँ, ओ यू एस क्या लिखा था? हाँ, यहाँ लिख दिया वही नाउन सफिक्स है। ये एक्चुअली क्या है? एडजेक्टिव सफिक्स है। ये क्या है? इसको करेक्ट कर लेना भाई। ओ यू एस जो है वो कैसा है? एडजेक्टिव सफिक्स। बहुत सारा वर्ड है ओ यू एस से, जैसे इसमें कोई कंफ्यूजन वाली बात है नहीं, लेकिन जैसे बहुत सारा वर्ड जैसे फेमस है ना, तो फेमस क्या है? वो एडजेक्टिव है, मतलब he is a famous personality. Notorious है ना, लग्जरियस, लग्जरियस लाइफ ऐसा बोलते हैं। तो मतलब नाउन होने का कोई पॉइंट नहीं है, ठीक है भाई, दूर दूर तक कोई पॉइंट नहीं है, ठीक है। तो कम टू द पॉइंट, तो ओ यू एस सफिक्स जो होता है वो एक्चुअली क्या होता है? एडजेक्टिव सफिक्स होता है। थोड़ा सा इसको अच्छे से करेक्ट कर लेना है दिमाग में, ठीक है भाई। एडजेक्टिव सफिक्स होता है, जैसे हम लोग कुछ एग्जांपल से भी इसको देख के समझ लेते हैं। ओ यू सफिक्स जैसे यहाँ डेक्स्टरस है, एम्बीडेक्स्ट्रस है और डेक्स्टरस है, ये तो एक ही जैसा लग रहा है देखने में, और दूसरा नया वर्ड भी है तो ये इतना माइंड में क्लैरिटी नहीं, नहीं लाएगा। तो कुछ एक वर्ड हम लोग और देख लेते हैं ताकि इसमें कंफ्यूजन नहीं हो। जो ओ यू एस है, है ना, ये ओ यू एस है, तो ऐसा वर्ड जैसा हम लोग देखते हैं क्या, फेमस है ना, तो फेमस क्या है ना, इसके पीछे नाउन आता है, नाउन प्लस फेमस होता है, नहीं ऐसा होता है ना, हमेशा याद रखना है। हाँ करेक्ट। एडजेक्टिव को समझने का तरीका ही यही है, अगर कोई चीज एडजेक्टिव है या नहीं है, तुम्हारे मन में कंफ्यूजन आ जाए तो उसको जानने का क्या तरीका है, एडजेक्टिव जो होता है उसका पैटर्न होता है, इस पैटर्न को दिमाग में रखना है अच्छे से। क्या पैटर्न है? एडजेक्टिव जब भी आता है सेंटेंस में तो वो क्या होता है, वो क्या होता है, वो क्या होता है, फॉलोड बाय नाउन होता है। क्या होता है, फॉलोड बाय नाउन होता है। यानी एडजेक्टिव ऐसा है तो वो फॉलोड बाय नाउन रहेगा, यानी इस जगह पे क्या आएगा, नाउन। नहीं, नाउन फॉलोड बाय एडजेक्टिव होता है। क्या चीज? नहीं, एडजेक्टिव जो है ना वो हमेशा नाउन को फॉलो करता है, ठीक है। जैसे हम लोग एक सिंपल इसको समझते हैं, थोड़ा डिफिकल्ट वर्ड में नहीं जाके हम लोग इजी समझते हैं इसको। जैसे लिखा हुआ यहाँ गुड बॉय, तो बॉय क्या हो गया, ये क्या हो गया, तो नाउन जो है वो फॉलोड बाय किसके है, ये जानने का तरीका है। अगर गुड एडजेक्टिव है या नहीं है, तो ये क्या करेंगे हम इसको किसी नाउन के साथ यूज करके देखेंगे कि क्या ये फिट बैठ रहा है। अगर ये फिट है तो इसका मतलब ये एडजेक्टिव है। अगर हम लोग यहाँ लिख रहे हैं फेमस पर्सन, तो फिट बैठ रहा है नहीं बैठ रहा है, फिट बैठ रहा है भाई, तो ये क्या है, एडजेक्टिव है, क्योंकि पर्सन क्या है, नाउन है। समझ बात आई? तो ये क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। उसी तरह से नोटोरियस है, लाइफ के बारे में लेकिन लग्जरियस लाइफ, तो लग्जरियस क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया, ठीक है। तो ऐसा ओ यू एस वाला जितना भी, ओ यू एस सफिक्स वाला जितना भी वर्ड होता है मोस्टली ये एडजेक्टिव ही होता है, ठीक है भाई। अब इसका सीखने का क्या फायदा है, अगर किसी पैसेज में हम लोग काम कर रहे हैं और कोई ऐसा वर्ड है, पैसेज कंप्रीहेंशन में क्वेश्चन दिया है, उसमें सपोज करो एक वर्ड दिया है जिसके बारे में पूछ ले नीचे, भाई ये नाउन है, वर्ब है, एडजेक्टिव है या एडवर्ब है, क्या है। अब इसका मान लो कि मीनिंग तुमको पता नहीं है, ना ही हम मीनिंग सेंस कर पा रहे हैं, ना ही हमको मान लेते हैं ऐसा कोई रूट वर्ड से रिलेटेड पूछा है, लेकिन हम, हमको क्लू मिल जाएगा इसमें लास्ट में ओ यू एस लगा हुआ है, तो सोचना भी नहीं है। अगर ऑप्शन में एडजेक्टिव है तो वो टिक करना है। इसका ये फायदा होता है कि इस तरह का सफिक्स से उसका फॉर्म को याद रखना ये फायदा है। ये अगर ये याद है हमको कि भाई ओ यू एस सफिक्स वाला हमेशा एडजेक्टिव होता है, ये हमारा लोडेड है दिमाग में, और अगर हमको ऐसा जिंदगी में कभी भी टकराता है कोई क्वेश्चन जिसका मीनिंग हमको नहीं पता वर्ड का और उसका हमको फॉर्म पता करना है, तो हम लोग आसानी से उसका सफिक्स देख करके बता देंगे कि भाई ये वर्ड क्या होगा, एडजेक्टिव ही होगा, ठीक है। तो ओ यू एस कैसा सफिक्स हो गया, एडजेक्टिव, पहला। दूसरा, एडजेक्टिव को पता करने का दूसरा तरीका क्या है, एडजेक्टिव हमेशा क्या होता है, उसके बाद नाउन आ जाता है, है ना। यानी नाउन जो होता है it is followed by adjective.
तो हम लोग क्या करेंगे, एडजेक्टिव है या नहीं है, इसके बाद कोई नाउन लगा के देखेंगे क्या ये फिट बैठ रहा है। अगर फिट मतलब हो सकता है ऐसा वर्ड जिसके लास्ट में ओ यू एस ना लगा हो, जैसे एग्जांपल दिए हम लोग, ऐसा जो नॉर्मल एडजेक्टिव्स होता है उसके लास्ट में ओ यू एस नहीं लगा रहता है। लेकिन जब हम लोग किसी वर्ड से एडजेक्टिव बनाते हैं, वर्ब से नाउन से जब एडजेक्टिव बनाते हैं, उस केस में इस तरह का सफिक्स हम लोग ऐड करते हैं, तो उस तरह का वर्ड्स में इस तरह का प्रीफिक्स और सफिक्स हमको मिलता है। लेकिन जो डायरेक्ट वर्ड है, जैसे गुड है, बैड है, टॉल है, शॉर्ट है, तो इसमें तो कोई ओ एस नहीं मिलने वाला। तो ये जो इस तरह का वर्ड जो है वो एडजेक्टिव है या नहीं है कैसे पता करेंगे? उसके बाद हम लोग एक नाउन डालकर देखेंगे। जैसे अगर एक कोई भी नाउन सब जगह फिट बैठ सकता है भाई, जैसे बॉय है तो हम लोग बॉय के साथ गुड भी लगा सकते हैं, बॉय के साथ हम लोग ये भी चेक कर सकते हैं क्या ये हम बॉय के साथ यूज कर सकते हैं, क्या हम लोग बॉय के साथ ये, ये यूज कर सकते हैं। तो ऐसा most of the adjectives can be used with most of the noun, है ना। अब जैसे डीप है, डीप क्या है भाई पता करना है, तो अब डीप, अब यहाँ पे तुम चाहोगे कि हम बॉय लगा लें तो ये हमेशा काम नहीं करेगा। डीप बॉय क्या मतलब सेंस आ रहा है, कुछ सेंस नहीं आ रहा है ना। लेकिन डीप सी है, है ना, डीप पॉन्ड है, तो एक सेंस आता है ना। तो ऐसा मतलब नहीं कि एक ही नाउन तुम धड़ल्ले से हर जगह लगाते रहो, है ना। तो उसके रिलेटेड जो नाउन, समझ गए बात को, तो उसको यहाँ यूज करना है, है ना, तो पता चल जाएगा कि वो एडजेक्टिव है या नहीं। चलिए भाई नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास, तो एम्बीडेक्स्ट्रस समझ में आ गया, one who is using his both hands as right hand, ठीक है। और इसमें ओ यू एस सफिक्स लगा हुआ है, ओ यू एस सफिक्स जो होता है वो क्या होता है, एडजेक्टिव सफिक्स होता है। कई सारे एग्जाम्पल्स हम लोग और देख लिए। उसके बाद एक वर्ड है हमारे पास एम्बीडेक्स्टेरिटी, इसी से नाउन जो बन रहा है <coughs> वो एम्बीडेक्स्टेरिटी बन रहा है। I T Y जो है एक नाउन सफिक्स है, इसको याद रखना है, है ना। I T Y क्या है, नाउन सफिक्स, ठीक है भाई, इसको कंफ्यूजन में नहीं रहना, लिख लेना। I T Y क्या है, is a noun suffix. I T Y क्या है, is a noun suffix, ठीक है। इसी से बन गया एम्बीडेक्स्टेरिटी, ठीक है। And the next word is dexterous. Dexterous का मतलब क्या होता है, डेक्स्टरस का मतलब होता है स्किलफुल। पीछे देखे थे हम लोग, इसमें देखे थे हम लोग, डेक्स्टरस का मतलब स्किलफुल यहाँ लिखा है ना। तो डेक्स्टरस का मतलब क्या हो गया, स्किलफुल। अब इसका मतलब हम लोग रिसर्च करें तो स्किलफुल क्यों है, है ना। ठीक है भाई, थोड़ा जगह बना लेता हूं फिर समझ में आएगा भाई।
हाँ भाई देखिए, डेक्स्ट्रस का मतलब होता है क्या? डेक्स्ट्रस का मतलब क्या होता है? हाँ देखिए, डेक्स्ट्रस का मतलब होता है स्किलफुल। देखो ऐसा है ना, ये जैसे फुल है ना, ये फुल एक्चुअली यूज होता है F U L L word, ये एफ यू एल एल है, लेकिन ध्यान देना जैसे हम लोग ऐसा लगाएँगे स्किल प्लस फुल, तो ये बनेगा स्किलफुल, तो यहाँ पर एक एल कम हो जाता है, ये हमेशा याद रखना। जैसे beautiful, one who is full of beauty, thankful, when you are full of thanks, है ना, वहाँ पे एफ यू एल एल है, लेकिन जब वर्ड को हम लोग कंबाइन करके लिखते हैं तो दो एल नहीं लिखते हैं, कभी नहीं लिखना। ये नहीं कि स्किलफुल है तो फुल सर तो एफ यू एल एल होता है तो एफ यू एल एल लिख दिए, ठीक है भाई। ऐसा जब इसका ऑपरेशन करेंगे तो वहाँ एफ यू एल एल है, उसका मीनिंग भी वही है। इस जगह पे तुम बिल्कुल राइट हो। यहाँ पर भी जो एफ यू एल लिखा है उसका मतलब यही है जो एफ यू एल एल का है, लेकिन लिखते यहाँ पर एफ यू एल है, है ना, स्किलफुल, ब्यूटीफुल, है ना, ऐसा एफ यू एल ही लिखेंगे। समझ गए भाई? आगे बढ़ते हैं। तो डेक्स्ट्रस का मतलब क्या होता है? स्किलफुल। अब यहाँ पे इसका मतलब स्किलफुल का मतलब क्या है? Right hand is correct hand, है ना, और राइट का मतलब क्या होता है? करेक्ट। अगर तुम कोई, कोई, कोई काम तुम करेक्ट कर रहे हो तो कैसे कर पा रहे हो? अगर तुम उसको स्किलफुल कर रहे हो, स्किलफुली कर रहे हो, तभी वो करेक्ट होगा। अगर कोई काम बेवकूफी से कर रहे हैं तो करेक्ट होगा क्या? नहीं होगा। तो इसीलिए डेक्स्ट्रस का मतलब जो स्किलफुल आता है वो यहीं से आता है। इसका मतलब है कि आप वो काम को सही से कर रहे हैं, इसका मतलब समझदारी से कर रहे हैं। समझ बात आ रही है? इसीलिए डेक्स्ट्रस का मतलब स्किलफुल होता है, ठीक है। जैसे तुम लिखना कुछ शुरू कर दिए, मान लो मैं यहाँ राइट हैंड से लिख रहा हूँ, फिर मैं लेफ्ट हैंड से लिखना शुरू कर दिया, तो लेफ्ट हैंड से मेरी राइटिंग कितनी सुंदर होगी तुम्हें ही पता है, है ना। तो ये क्या है, इसका मतलब देख कर लगेगा, क्या बोलेंगे उसको कि ये कोई, या फिर ऐसा समझ लो कि कोई आदमी जो किसी काम में स्किल्ड है, है ना, वो उस काम को कर रहा है, और कोई आदमी उस काम में स्किल्ड नहीं है, वही पीस ऑफ वर्क को वो आदमी भी कर रहा है, तो तुमको क्या लगे कौन सा काम सही होगा कौन सा काम गलत होगा? जो अनस्किल्ड आदमी करेगा वो काम परफेक्ट नहीं हो सकता है, है ना। तो अगर हमारा राइट हैंड कुछ लिख रहा है, इसका मतलब वो देख कर ही लगेगा कि नहीं ये स्किलफुल काम है, है ना। और अगर उसी चीज को अपने लेफ्ट हैंड से, मैं अगर राइटी आदमी हूं तो, अगर कोई लेफ्टी आदमी है तो फिर इसके लिए ये मीनिंग भाई समझ लो, अब बताने की जरूरत नहीं, ठीक है। अगर अपने राइट हैंड से मैं लिख रहा हूं तो तुम्हें लगेगा हाँ कोई स्किल्ड आदमी लिखा है, है ना।
अगर मैं अपने लेफ्ट हैंड से लिखूंगा तो, तो मैं लगेगा कोई अनस्किल्ड एलकेजी का बच्चा लिखा है, नहीं मतलब अनस्किल्ड आदमी का लिखा हुआ काम। तो राइट हैंड कैसे स्किल से जुड़ा हुआ है, ये समझ में आ रहा है आप? तो राइट हैंड का मतलब क्या है यहाँ पर कि अगर कोई आदमी राइट हैंड यूज कर रहा है इसका मतलब, और थोड़ा सा जब हम लोग आगे इसका डिटेल पढ़ेंगे तो ये एक्चुअली कहाँ से आया है, ये लेटिन से आया है। और लेटिन वर्ड जो है, लेटिन लैंग्वेज जो है कब यूजेस में था ये पता है? मतलब जब हम लोग थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स बैक जाएंगे उस समय में था, और उस समय में समाज में सुपरस्टिशंस भरा हुआ था। अगर कोई लेफ्टी है इसका मतलब मान लेते तो अनस्किल्ड बच्चा है, है ना, अनस्किल्ड आदमी है, समझ रहे हो बात को। और कोई राइटी है, घोंचू भी है, तुम लोग मानते थे ये उससे ज्यादा स्किल्ड है। ये क्या था, सुपरस्टिशन था। मतलब ये नहीं कह रहा हूँ कि ये सही था गलत था, आज के डेट में होना चाहिए नहीं होना चाहिए, ये तुमको ही पता है क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए। लेकिन ये वर्ड ओरिजिन वहीं से आया है, उस समय के परिप्रेक्ष्य में यूज होता था, ठीक है, वहीं से कैरी फॉरवर्ड हो गया। तो उस समय में राइट का मतलब क्या होता था, स्किल्ड होता था। अभी ऐसा कुछ नहीं है, अभी लेफ्ट हैंड हैंडेड लोग भी काफी स्किल्ड होते हैं। बहुत सारा ऐसा बॉलर भी होगा, लेफ्टी होगा जो, ऐसा बॉलर है कि नहीं कोई, हाँ जहीर खान, तो अब वो है जो मतलब लेफ्ट हैंड से ही बॉल करता है, मतलब अच्छे, अच्छी बॉलिंग करता है तभी तो इंटरनेशनल प्लेयर, प्लेयर है भाई। मतलब एटलीस्ट, मतलब एटलीस्ट बहुत सारे कॉमन लोग हैं, मतलब मैं भी बॉलिंग कर लेता हूँ, नहीं वही बता रहा हूँ कि मेरा राइट हैंड का बॉलिंग और उसका लेफ्ट हैंड का बॉलिंग और लेफ्ट हैंड का बॉलिंग उसका बेटर होगा, इंटरनेशनल प्लेयर है भाई, है ना। ये कहने का मेरा मतलब है कि जरूरी नहीं है कि तुम राइट हैंड के हो तो तुम ही स्किल्ड होगे, कोई लेफ्ट हैंड का है तो वो अनस्किल्ड होगा। सेम टाइप ऑफ वर्क में, सेम पीस ऑफ वर्क में ये पॉसिबिलिटी है। आज के डेट में दुनिया को दिखता है सब कुछ, आज के डेट में ये पॉसिबल है कि आप लेफ्ट हैंड से उस काम को किसी राइट हैंड वाले आदमी से ज्यादा बेटर कर सकते हैं। नहीं, अब सौरव गांगुली लेफ्टी था बैट्समैन, है ना, लेकिन अब क्या तुम सौरव गांगुली से बेटर खेल सकते हो क्या? लेकिन अब बैटिंग तो सब लोग मोस्टली राइट हैंड से करते हैं। ऐसा बहुत सारा था। उस समय में एक और जोड़ी थी एडम गिलक्रिस्ट और मैथ्यू हेडन की, ऑस्ट्रेलियन प्लेयर था ये दोनों। इन दोनों का भी ऐसा ही था, कोई इसमें लेफ्टी था, दोनों लेफ्टी ही था। अच्छा ठीक है, मतलब हो सकता है, है ना। हाँ, तो अब ये क्या है कि ये देखो, वो आदमी लेफ्टी है, लेकिन क्या ऑस्ट्रेलिया में जितना राइट हैंड वाले लोग हैं उनसे बेटर खेल सकते हैं क्या? नहीं खेल सकते। तो आज की डेट में ये एक मिथ है कि कोई आदमी लेफ्टी है तो वो अनस्किल्ड होगा, लेकिन ये ओरिजिन कहाँ से है? ये ओरिजिन है वहां से जिस समय में इस तरह का सुपरस्टिशन सोसाइटी में मतलब वाइडली एक्सेप्टेड था कि अगर कोई आदमी लेफ्टी है तो मतलब अनस्किल्ड है। आज के डेट में ये क्या है, मतलब बेवकूफों को भी पता है कि इन चीजों का वास्तविकता से कोई संबंध नहीं है।
आप लेफ्ट हैंड ही हैं या राइट राइट हैंड से काम करते हैं, इसका मतलब नहीं है आप उसमें स्किल्ड हो सकते हैं। ठीक है भाई, अब इसी चीज को क्या बार बार डिस्कस करना, ये है ट्रुथ। लेकिन हम लोग पढ़ रहे हैं vocabulary, vocabulary में जो एटिमोलॉजी है ये actually origin of the words पे हम लोग डिस्कस करते हैं। ये वर्ड जिस समय में ओरिजिन में आया था, जिस समय में एग्जिस्टेंस में था, जिस समय में यूज में था, उस समय में इसका क्या मीनिंग था और किस सर्कमस्टेंसेस में था, उसको डिस्कस करना। तो ये क्या है, ये किस समय की बात है, ये है लॉन्ग लॉन्ग अगो, है ना। क्या तो उस समय में ऐसे सुपरस्टिशंस था कि राइट मतलब स्किल, है ना। अगर एक काम को मतलब तुम अगर लेफ्ट हैंड से खाना खाओ तो आज के डेट में भी अच्छा नहीं मानते लोग, क्या बाएं हाथ से खाना खा रहा है, है ना। यूज राइट हैंड, नहीं किसी को कुछ दो, है ना, इट सीम्स ऑकवर्ड, भाई राइट हैंड से दो, कुछ लो, है ना। तो हाँ हाँ सही बात है, मतलब खास करके अगर कोई प्रसाद वरसाद दे रहा हो तो तुम लेफ्ट हैंड में ले लो तो फिर मजा ही आ जाएगा, है कि नहीं? नहीं, चरना, चमड़ा, चरणामृत दे रहे हैं पंडित जी और तुम लेफ्ट हैंड बढ़ा दो, दूसरा, दूसरा च-, चरण, वो तब चरण वाला अमृत पड़ेगा तुम्हारे ऊपर। कम टू द पॉइंट, ठीक है भाई। तो डेक्स्टरस का मतलब स्किलफुल क्यों है समझ में आ गया, राइट का मतलब स्किल होता था, इसलिए आज के डेट में ऐसा कुछ नहीं है, ये उस समय की बात है, इसलिए उस समय के लैटिन लैंग्वेज भी उसी समय में यूज में था। उस समय में इसका मतलब माना जाता था लेफ्ट का मतलब गड़बड़ और राइट का मतलब सही। ठीक है, इसी से नाउन बन गया डेक्सटेरिटी, I T Y लग गया, I T Y का एक नाउन सफिक्स है, इसी से बन गया डेक्सटेरिटी। ठीक है, तो इन सारे वर्ड्स में किसी को दिक्कत है क्या? कुछ एक चीज इसका हम लोग और देखेंगे और नेक्स्ट सेशन में देखेंगे इसका कुछ हम लोग इस पे कुछ वर्कआउट भी करेंगे। ठीक है, ऐसे हम लोग।